Hello everyone, welcome back to POONAM PAHADI channel. और आज मैं हाजिर हूँ चटपटी chana chaat ki recipe के साथ, जो बच्चों के टिफ़िन के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है और आपके मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट के लिए भी, क्योंकि ये प्रोटीन से भरपूर रेसिपी है हमारी और बहुत टेस्टी भी लगती है। ये मैंने मॉर्निंग में भिगोया था और नेक्स्ट मॉर्निंग में ये बना रही हूँ। आप चाहो तो एक दिन इसको और रख लो तो और ज़्यादा स्प्राउट आते हैं। अभी हल्के इसमें दिख रहे होंगे आपको, तो और ज़्यादा स्प्राउट लाना है तो कुछ घंटे और इसको रख लो आप। तो अब मैं इनको बॉईल करूँगी और साथ में दो आलू भी मैं इसमें बॉईल कर रही हूँ, क्योंकि aloo chana chaat मैं बनाऊँगी, इसके साथ ही और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर आप आलू नहीं खाते हैं तो आप आलू रहने दें। और इसी के साथ इसमें मैं सॉल्ट ऐड करूँगी और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालूँगी मैं। और अब इसके लिए जो हम इसमें ऐड करेंगे कुछ खास चीज़ें, ये दो आलू हैं जो अभी बॉईल किए हैं हमने, और इसमें चिल्ली डालेंगे। चिल्ली को आ, मैं बीच से, मतलब इसमें बीच में काट लेना आप, नहीं तो ये पीसेस में बच्चों के लिए बहुत तीखी आ जाती है। तो बीच में कट करके फिर पूरे में लग जाती है, फिर एकदम से ऐसे मुंह में नहीं आएगी। तो बीच से काट के फिर इनको छोटा छोटा कट किया है। और आलू के भी ऐसे ही आपने छोटे छोटे पीस कर लेने हैं। और अगर आप आलू नहीं खाते हैं तो आलू आप अवॉइड कर सकते हैं। तो ये भी मैं ऐसे इसके छोटे छोटे पीसेस में इसको कट कर दूँगी। तो यहाँ पे दो आलू लिए हैं मैंने, एक बॉल हमारा चने का है। तो क्वांटिटी आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हो। और इसमें मैं एक खीरा ऐड कर रही हूँ, एक बड़ा सा खीरा मैंने लिया है। पहले इसको ऊपर से कट करके इसमें जो यहाँ से कड़वापन होता है वो निकल जाता है और इसके पील्स ऑफ कर देंगे। इसमें चाट वाली या सैलेड वाली चीज़ों में मैंने बहुत सारे लोगों को एक मिस्टेक करते हुए देखा है, वो खीरा और टमाटर एक साथ लेते हैं। ये एक बहुत बड़ा मिस्टेक हो सकता है। खीरा और टमाटर एक साथ कभी नहीं लेना है। पहले आप इसको टेस्ट भी कर लें, कड़वा ना हो तो पहले ऊपर से थोड़ा चख के देख लें खीरा, क्योंकि कई बार ये कड़वा निकलता है और कई बार पूरा ही कड़वा होता है ये। तो आप थोड़ा सा टेस्ट करके ही इसको लें। अब मैं इसको बारीक कट कर दूंगी, जितना बारीक आपको चाहिए। कोशिश करें थोड़ा ज़्यादा बारीक हो, बहुत बारीक भी नहीं करना है। तो खीरा और अनियन इन सब की क्वांटिटी आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक अनियन लिया है मैंने, एक बड़ा खीरा लिया है और टमाटर मैं इसमें यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि टमाटर और खीरा एक साथ नहीं लेते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें सबसे पहले मैं जीरा डाल रही हूँ, क्योंकि मुझे इसको हल्का ड्राई रोस्ट करके इसका पाउडर बनाना है। अगर आपके पास जीरा पाउडर है तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, आप जीरा पाउडर इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको ड्राई रोस्ट कर दिया है और बाद में अब इसको मैं दरदरा पीस लूँगी।
और यहाँ पे मैं इसमें देसी घी ऐड कर रही हूँ। देसी घी में बनाएंगे क्योंकि थोड़े से ऑयल वाली रेसिपी है ये, इसमें ज़्यादा तो यूज़ करने की ज़रूरत है ही नहीं हमें। तो इसमें मैंने दो बड़े स्पून, बड़े नहीं है मतलब मीडियम से दो स्पून मैंने घी के डाल दिए हैं। और अब इसमें सबसे पहले मैं चिल्ली ऐड करूँगी। जो ये स्टार्टिंग में हम चिल्ली डालते हैं गर्म ऑयल या घी में, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। किसी भी चीज़ में आप कुछ भी बना रहे हो उसमें पहले ही आप चिल्ली को डाल दोगे तो हरी मिर्च का इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो जब ये हल्का फ्राई हो जाए तो इसमें आलू डाल देंगे हम, जो हमने अभी बारीक कट किए थे। और इनको हमने फ्राई करना है जब तक ये कलर चेंज ना कर लें। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा आपके चाट में। और साथ के साथ मैं जीरा हल्का दरदरा पीस लूँगी। और आलू को आपने ये लो फ्लेम पे है और इसको ब्राउन होने तक हमने, देखो ब्राउन हो चुका है हल्का हमारा, तब तक इसको फ्राई करना है हमने। और यहाँ जीरा पाउडर भी हम बना चुके हैं। और अब इसमें ख़ास चीज़ें हम कुछ डालेंगे, ज़रूरी चीज़ें। सॉल्ट मैंने ऐड कर दिया है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, यहाँ पे आप रेड चिली पाउडर भी डाल दें थोड़ा सा, और इसको भी हल्का भून लेंगे। ये बहुत आसान रेसिपी है, क्विक बनने वाली, सुबह बच्चों के टिफ़िन के लिए एकदम बन जाती है। बच्चे शौक़ से खाते भी हैं और ऊपर से हेल्दी है। सबसे मेन बात जो है वो ये है। और अब इसमें मैंने चना डाल दिया है। चने में जो पानी था वो भी मैंने साथ में इसी में डाल दिया है, क्योंकि अभी हम इसको थोड़ी देर तक पकाएंगे। देखो पानी हमारा पूरा ड्राई हो चुका है थोड़ी देर कुक करने के बाद। और अब इसका पूरा पानी सूख चुका है और ऊपर से इसमें अब जीरा पाउडर हम डाल देंगे। और इसको आप हरे धनिए के साथ गार्निश कर सकते हो। और बस अब इसको मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे हमारी chana chaat ki recipe यहाँ तक बन चुकी है। थोड़ी देर इसको ठंडा होने देना है और उसके बाद इसमें जो हमने खीरा और अनियन जो हमने बारीक कट करके रखा था उसको ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही ये सब ऐड करें इसमें, क्योंकि फिर उसमें जो एक कुक होने वाला जो टेस्ट है वो अच्छा नहीं आता है, थोड़ा कच्चा कच्चा आएगा। ये रॉ ही अच्छा लगता है, अनियन और खीरा। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और चिली आप कम ज़्यादा बच्चे के हिसाब से करें। तो यहाँ पे हमारा chana chaat बन के रेडी हो चुका है, aloo chana chaat. और इसमें ऊपर से आपने लास्ट में डालना है लेमन। और सर्व कीजिए, ख़ुद भी खाइए और अपनी फैमिली को भी खिलाइए। बहुत टेस्टी रेसिपी है और आपको कैसी लगी है मुझे ज़रूर बताना है कमेंट करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर।